बहुत समय पहले की बात है। एक बार एक गांव में एक किसान और उसका परिवार रहता था। उसके पास दो हल गोरू थे और वह सागपात बेचने का काम भी करता था। वह गोरू को पालता था और सागपात बेचता था। वहीं उसकी रोजी रोटी का साधन था। एक बार वह खेत जुतने के लिए निकल पड़ता है। वह सामने लाल कमीज वाले आदमी को देखता है। उसके हाथ में एक पैसा का बैग था। वह किसान सोचने लगता है कि मैं इतना मेहनत करता हूँ लेकिन मेरा परिवार का गुजारा नहीं हो पाता। इस लाल कमीज वाले आदमी के पास इतना पैसों से भरा बैग है। किसान एक चालाक और बुद्धिमान युवा था। किसान उस लाल कमीज वाले आदमी के पास जाता है और उनसे पैसा कमाने का आइडिया बताने का बारे में कुराकानी करता है। लेकिन लाल कमीज वाले आदमी ये कहता है कि पहले मेरा काम कर दो, फिर मैं तुमको पैसा कमाने का आइडिया दूंगा।
उसके बाद दूसरा दिन आता है। किसान सुबह सुबह उठ के ताज़ा हरी भरी साग सब्जी बेचने के लिए बाजार में निकल पड़ता है। जब किसान सागपात बेच के घर आ रहा था, उसे एक आदमी सफेद लोगे में दिखाई पड़ता है। जून उस लाल कमीज वाले आदमी के बारे में कुछ खराब बातें कह रहा था। उसके बाद किसान समझ जाता है कि वह लाल कमीज वाले आदमी एक खराब आदमी है। किसान घर आता है और अपनी पत्नी और बच्चों से सब कुछ बता देता है। किसान मेहनत और परिश्रम करता है। ये कहानी किसी के सामने आपने हाथ जोड़कर भीख नहीं मांगने चाहिए और पैसों का लालचा करना भी नहीं चाहिए। खुद के मेहनत और खुद के परिश्रम करना चाहिए, संदेश देता है।